नमस्कार, मैं जहांगीर आलम, आप देख रहे हैं Coalfield Mirror, हर पल आपके साथ।
चाहे करी धूमधाम से बेटी विदाई, लेकिन गरीब बाप रहे तो दहेज कहाँ से दियाई। रिवाज ही कैसन बनैले बा हमनी के समाज हो, कर दिहलस बेटी के बर्बाद ई कुप्रथा दहेज के हो। गुण अवगुण नाही रुपया से नापल जोखल जाला, बिना दहेज के देखी बरियात द्वार पर से लौटल जाला। कहे के तो सबे कहेला बेटी के लक्ष्मी, लेकिन माने न केहू। और बेटन के बियाह में दहेज लेवे खातिर कुकुर नियन मुँह फारे सबे केहू। शर्म लोक लाज डर दहेज के दूर तो करी सभे, हंसी खुशी बेटी के बिना दहेज के विदा तो करी सभे। पिता है हारमोनियम के तार जैसे, पिता है तबले के थाप जैसे, पिता है बांसुरी के छेद जैसे, पिता है कविता के छंद जैसे, पिता है गीतों के बोल जैसे। पिता से ही बेटी का बेटी की शान है, पिता बेटों का अभिमान है, पिता से ही माँ की मुस्कान है। अम्मा धरती तो पिता आसमान है, पिता महान है, पिता महान है। मेरा नाम रीमा मिश्रा है।
प्राइमरी की एजुकेशन कहाँ से आपने लिया?
यही मेरे घर के पास ही मेरी प्राथमिक शिक्षा हुई। आदर्श बाल विकास विद्यालय नाम है स्कूल का।
अभी आप क्या कर रहे हो?
मैं अभी स्कूल में पढ़ाती हूँ।
हम्म।
स्कूल मेरे भैया का है और साथ ही मैं नेट की तैयारी कर रही।
कितने भाई बहन आप लोग?
मेरे दो बड़े भैया हैं, एक बड़ी दीदी हैं।
फ्यूचर में आप क्या बनना चाहते हो?
सर, मैं अपना भविष्य शिक्षण के क्षेत्र में ही देखना चाहती हूँ। ये मैंने अपनी रुचि को देखते हुए चुना है, ना कि अर्थोपार्जन को।
अभी बेसिकली आप आप जो लिखते हैं, हम लोगों ने देखा कि आपकी जो थॉट है बहुत एक अनोखापन उसमें, आप क्या मन उसे प्रूव करना चाहते हो? क्या अपने थॉट में क्या नया चीज़ आप ला रहे हो?
जैसे आ, हर किसी के लेखन के पीछे एक उद्देश्य होता है। जैसे हमारे एक साहित्यकार बालकृष्णा बाल बालकृष्णा नवीन जी हैं, उन्होंने एक पंक्ति कही है कि कभी कुछ ऐसी तान सुनाओ जिससे उथल पुथल मच जाए। तो आ, मैं भी लेखन में कुछ ऐसा ही लिखना चाहती हूँ जिससे लोग पढ़कर उनके दिमाग में उथल पुथल मच जाए। मतलब कहने का तात्पर्य यह है कि हमारे समाज में जितनी बुराइयाँ फैली हुई हैं या महिलाओं को लेकर, लड़कियों को लेकर जो सोच है, उसमें थोड़ा बदलाव मैं अपने लेखन के माध्यम से चाहती हूँ।
ऑथर का अगर हम लोग बात कर रहे हैं, राइटर का हम लोग बात कर रहे हैं, तो किस राइटर को आप पसंद करते हो अभी?
राइटर अगर मैं महिला लेखिका की बात करूँ तो मैं मन मन्नू भंडारी जी और उषा प्रियंवदा, ममता कालिया जी को पसंद करूँगी, क्योंकि वो ऐसी लेखिकाएँ थीं जो पुरुषवादी सोच से हटकर बिल्कुल स्वच्छंद लेखन करती थी। उनकी जैसे उषा प्रियंवदा जी हैं, उनकी रचनाओं में एक ऊब, संतरास और उससे जुड़ी हुई
मैसेज क्या होता था उन लोगों को, मैंने क्या मैसेज देना चाहते थे वो?
वो स्वतंत्र लेखन करती थी। स्त्रियों को हमेशा पुरुषों से ऊंचा उठाने के लिए वो लिखा करती थी और समाज में जो सोच फैली हुई है स्त्रियों को नीचा दिखाने की, उसको दूर करने का वो प्रयास करती थी। और कभी भी पुरुष वादी सोच को उन्होंने स्वीकार नहीं किया अपने लेखन में।
आपको पुरुषवादी समाज से क्या शिकायत है?
शिकायत यही है, जैसे हमारे देश में जितनी भी योजनाएं हैं महिलाओं को, लड़कियों को लेकर, जैसे उज्ज्वला योजना, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ योजना, और
और भी जो बहुत सारी योजनाएं हैं।
जो भी योजनाएं हैं उनको वो सारी योजनाएं व्यर्थ हैं, धरी की धरी रह जाती हैं। जब एक प्रतिभावान लड़की को सिर्फ ये कहकर रोक दिया जाता है कि तुम लड़की हो, लड़की की तरह रहो।
नहीं, आपने कहा रोक दिया जाता, हम लोगों ने देखा कि अभी जस्ट अभी एक लड़की पढ़ा करके कल उन्होंने सीए में अच्छा किया रिजल्ट। बहुत सारी लड़कियां हैं जो अच्छा रिजल्ट कर रही है, सब माँ बाप ऐसे नहीं होते।
जी।
क्या आपको लगता है कि सब माँ बाप ऐसे नहीं?
नहीं, सब नहीं होते हैं, सब कोई माँ बाप ऐसे नहीं होते, पर हमारे समाज में जो आ, कुछ बुराइयां हैं, जो माहौल चल रहा है, आ, उस वजह से माँ बाप डरते हैं और शायद वो डर ही वजह है कि वो शायद रोकते हैं। और कुछ आर्थिक कमी भी हो सकती है जिसकी वजह से रोकते हैं, और कुछ तो ओछी मानसिकता के होते हैं।
नहीं, कुछ लोग हैं जो अपनी बेटी को पढ़ने नहीं देते हैं, उनके लिए क्या कहो?
उनके लिए बस यही कहना चाहूँगी कि अगर आप आर्थिक रूप से संपन्न हैं और आपकी बेटी में प्रतिभा है तो उसको दबाइए नहीं, उसको आगे बढ़ने का मौका दीजिए। क्योंकि बेटी एक जो सपने देखती है अपने भविष्य को लेकर, वो सिर्फ अपने लिए नहीं देखती, वो स्वार्थी नहीं होती है, वो अपने परिवार।
आपको क्यों लगता है कि महिलाओं को शिक्षित होना चाहिए?
महिलाओं को शिक्षित होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर महिलाएं शिक्षित रहेंगी तभी वो एक समाज को एक शिक्षित लड़की या शिक्षित लड़का दे पाएंगी। और जिससे कहा जाता है कि समाज का निर्माण, हमारे देश का निर्माण के लिए शिक्षित होना ज़रूरी है। तो अगर महिलाएं शिक्षित होंगी तभी वो राष्ट्र को एक शिक्षित नवयुवक दे सकती हैं।
लेडीज़ तो अभी पढ़ रही है, हम लोग देख रहे हैं कि सरकारी जॉब हो या फिर बैंक में जॉब हो, उसमें अब बच्चियाँ हमारी आ रही है, ठीक है। जो बच्चियाँ नाकाम हो जा रही है उसके लिए क्या कहोगे तुम?
मैं अ, यही कहना चाहूँगी कि असफलता अ, का सामना सबको करना पड़ता है, कोई एक बार में सफल नहीं होता है। और अ, जैसे कि अ, सोहनलाल द्विवेदी जी अ, की पंक्ति है कि असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो, क्या कमी रह गई है देखो, स्वीकार करो, कुछ किए बिना जय जयकार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो आप यही मैं कहूँगी कि अ, वो प्रयास करते रहें, क्योंकि प्रयास करने पे ही अ, सफलता मिलती है और इससे खिन्न होकर अ, भागना नहीं चाहिए। आपके अगर आपके अंदर अगर प्रतिभा है तो आप प्रयास करिए।
तो आपके अनुसार जो महिलाओं पर अत्याचार हो रहा है तो इसका कारण क्या मानती हैं?
अ, महिलाओं पे अत्याचार हो रहा है, इसके पीछे हमारी रूढ़िवादी सोच है। हमारे धर्म ग्रंथों को अगर ले लिया जाए तो हमारे धर्म धर्म ग्रंथ भी हमेशा स्त्रियों को दबाने की कोशिश करते हैं। जैसे रामचरितमानस में तुलसीदास जी सुंदरकांड में एक पंक्ति कहे हैं कि ढोल गवार शूद्र पशु नारी सकल ताड़ना के अधिकारी। तो कुछ हमारे समाज के जो ज्ञानी जन हैं वो मतलब स्त्रियों को ढोल और शूद्रों के तरह ताड़ना मतलब पीटने का अधिकारी या मारने का अधिकारी समझते हैं। तो ज्ञानी जन इसी को सोचकर वो स्त्रियों को दबाते चले आते हैं, लेकिन वो ज्ञानी जन भूल जाते हैं कि रामचरितमानस तो अवधी में लिखी गई है और अवधी में ताड़ना का अर्थ होता है परखना, सिखाना। तो उसका सही अर्थ यह हुआ कि
लेकिन इसका दोषी कौन हो रहा है?
क्या सर,
इसका दोषी कौन है? ग्रंथ दोषी है या पुरुष समाज?
वो रूढ़िवादी सोच दोषी है, वो पहले से चली आ रही है, तो लोग उसी को अपनाए जा रहे हैं क्योंकि बुरी चीज़ें दिमाग पे ज़्यादा असर करती हैं, अच्छी चीज़ों को लोग जल्दी समझ नहीं पाते हैं।
लेकिन अक्सर देखा जाता है कि महिलाएँ महिलाओं को सबसे बड़ी दुश्मन होती है। पुरुष से ज़्यादा अगर अत्याचार अगर देखा जाए तो महिलाएँ महिला पे करती है।
जी ऐसा है, पर हर जगह सबके लिए वो, वो बात लागू नहीं होती है। जैसे घर परिवार में होती है, ईर्ष्या होती है, औरतों को होती है एक दूसरे से, पर हर जगह वो लागू नहीं है।
इसे कैसे रोका जा सकता है? पुरुषवादी सोच को जो आप जो आप शिकायत जो आप अत्याचार जो कर रहे हैं, पुरुषवादी सोच, रूढ़िवादी सोच जो है, इसको कैसे इसको खत्म किया जा सकता है?
जी, रोकने के लिए क्या किया जाए ये तो मैं नहीं जानती, लेकिन मैं कोशिश करती हूँ कि मैं कुछ ऐसा लिखूँ, लोग पढ़े और शायद उनकी सोच बदले। और
चलिए कुछ शिक्षा क्षेत्र पर बात करते हैं। वर्तमान जो शिक्षा व्यवस्था है उससे आप कहाँ तक संतुष्ट हैं?
वर्तमान में जो शिक्षा व्यवस्था चल रही है वो आ, मेरे हिसाब से सही नहीं है कुछ जगहों पे। जैसे अगर प्राइमरी स्कूलों की बात की जाए तो प्राइमरी स्कूल के जो शिक्षक होते हैं वो अपने बच्चों को प्राइमरी स्कूल वो सरकारी स्कूल में ना पढ़ाकर अंग्रेजी मीडियम के स्कूलों में पढ़ाते हैं। और उनके बच्चे तो उस इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ रहे हैं, पर वो सही तरीके से वो शिक्षा नहीं देते हैं।
वो तो इसलिए पढ़ाते हैं इंग्लिश मीडियम में सरकारी स्कूल में व्यवस्था नहीं होती है।
जी तो व्यवस्था नहीं होती है तो वो व्यवस्था भी तो लाना उनका ही काम है ना। वो शिक्षा को सही तरीके से चलाना उनका ही काम है।
क्या सुविधा होना चाहिए?
सुविधाएँ होनी चाहिए बच्चों क्योंकि स्कूल विद्यालय से बच्चों का भविष्य जुड़ा होता है। बच्चे बड़े होते हैं और माता पिता को चिंता लग जाती है कि वो जल्दी से दाखिला करवा दे स्कूल में। तो व्यवस्था पढ़ाई सुचारू रूप से होनी चाहिए क्योंकि बच्चों के भविष्य, बच्चों के भविष्य से ही देश का भविष्य जुड़ा हुआ है।
मतलब वर्तमान शिक्षा में जो बदलाव आया है उससे सरकारी स्कूलें अपडेट नहीं हो पाई है।
जी।
वर्तमान शिक्षा में जो बदलाव आ रही है उससे सरकारी स्कूलें जो है वो अपडेट नहीं हो पाई है अभी तक।
जी। अपडेट नहीं हो पा रही है इसके पीछे वजह है क्योंकि वो उसको लागू नहीं करना चाहती, क्योंकि यहाँ अर्थोपार्जन को लोग ज़्यादा मायने दे रहे हैं। उन्हें कोई उससे मतलब नहीं है कि शिक्षा व्यवस्था सही चल रही है या सही नहीं चल रही है। शिक्षक का एक गुरु का कर्म होता है कि वो पहले अपना कर्म करे, बाद में अर्थ प्राप्ति की बात सोचे। लेकिन यहाँ उल्टा हो रहा है, लोग जो शिक्षक हैं वो पहले अर्थ को महत्व देते हैं, बाद में ज्ञान के प्रसार को।
अच्छा, आज के युवा जो जो है आपके इंटरनेट मोबाइल्स वगैरह में ज़्यादा अपना समय व्यतीत कर रहे हैं और शिक्षा में कम ध्यान दे रहे हैं, तो ऐसे युवाओं को क्या बोलेंगे?
जी, मैं उनको ये कहना चाहूँगी कि हमारे देश में बहुत सारी ऐसी लड़कियाँ हैं जो वास्तव में पढ़ना चाहती हैं, पर वो पढ़ नहीं पाती हैं, क्योंकि कुछ आर्थिक कमी हो सकती है, कुछ मानसिकता हो सकती है, वो पढ़ नहीं पा रही है। लेकिन अगर आपको आपके परिवार से वैसी सुविधा मिल रही है, वैसा अवसर मिल रहा है, तो उसका लाभ उठाएँ, पढ़ें, अपना लक्ष्य निर्धारित करें, कुछ करें, व्यर्थ समय न गंवाएँ फालतू की चीज़ों में।
तो समाज में भी देखा जा रहा है कि वृद्धाश्रम में वृद्धि हो रही है, तो इसका क्या कारण हो सकता है और इसे कैसे रोका जा सकता है?
जी। वृद्धाश्रम में वृद्धि होने के पीछे वजह यह है कि आधुनिकता के दौर में लोग पाश्चात्य संस्कृति को ज़्यादा महत्व दे रहे हैं। एकल परिवारों का चलन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है।
लड़कियाँ खासकर हम दो हमारे दो वाले नारे पे ज़्यादा विश्वास करती हैं।
अगर आप पश्चिमी संस्कृति की बात करिए तो पश्चिमी देशों में वृद्धाश्रम नहीं है, हमारे देशों में ही पाया जाता है।
मतलब एकल एकल जो परिवार है वो वहाँ ज़्यादा फैला हुआ है ना, तो इसलिए इस नारे पे तो वो हम दो हमारे दो वाले नारे पे चल रही हैं। तो वो परिवार को बोझ समझती हैं, बस पति भर से ही नाता रहता है, इसलिए वृद्धाश्रम में बढ़ोतरी हो रही है।
अच्छा, आप एक लड़की हैं, आपने काफ़ी संघर्ष किया है शिक्षा क्षेत्र में आज, इसलिए आप एक अच्छे स्टूडेंट भी हैं। तो आपका जो संघर्ष किया हुआ जो आपका अनुभव है, वो क्या शेयर करना चाहेंगे अपने आज के जो आपके समकक्ष लड़कियाँ हैं, मतलब क्या संदेश देना चाहेंगे आज की लड़कियों को?
मैं यही कहना चाहूँगी कि लोगों की सोच होती है कि लड़की है, ज़्यादा बोल रही है, ऐसा नहीं करना चाहिए, यहाँ रोकना वहाँ रोकना। तो ठीक है, आप हर जगह विरोध नहीं करिए, पर जहाँ ज़रूरी है शिक्षा के क्षेत्र में या अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए, वहाँ लड़िए, वहाँ ज़रूर लड़िए और विरोध करिए, क्यों नहीं मिलेगा। अगर कुछ करना है तो मेरे हिसाब से भली लड़की का जो चोला होता है उसको उतारना पड़ेगा, विरोधी बनना पड़ेगा। तो आप सही चीज़ों के लिए विरोध करिए और अपने लक्ष्य को प्राप्त करिए, क्योंकि शिक्षा मेरे हिसाब से जीवन को, जीवन के लिए बहुत ज़रूरी है, राष्ट्र के निर्माण के लिए बहुत ज़रूरी है। शिक्षा एक असीम सागर है, कभी खाली ना होने वाला सागर है। इसलिए शिक्षा के लिए अगर आपको विरोध करना पड़े तो आप ज़रूर करिए।
इंग्लिश में को कोट है, फर्स्ट डिजर्व देन डिजायर, पहले आप काबिलियत पैदा करो तब ख्वाहिश करो। आजकल हम लोग देख रहे हैं लोग का, काबिलियत नहीं लेकिन ख्वाहिश कर रहे हैं, इसे कहाँ तक इत्तेफाक करते हो?
जी आ, लोग आजकल अपनी जो क्षमता है उससे बढ़कर अपने बारे में सोच रहे हैं। तो आ, मेरे हिसाब से आप अपनी क्षमता को पहले परखिए कि आप क्या कर सकते हैं, उस हिसाब से अपना लक्ष्य निर्धारित करिए और आगे बढ़िए। ये नहीं कि आप ज़मीन पे हैं और आसमान के ख्वाब देखिए। अगर आप ज़मीन पे हैं तो ज़मीन के लोगों के हिसाब से ही सोचिए। ज़मीन पे भी बहुत सारी अच्छी चीज़ें हैं, आसमान पे जाने की ज़रूरत नहीं है।
हम लोग अगर मादर लैंग्वेज की बात करें, हम लोग को अब हिंदी और बंगला से कटते जा रहे हैं और इंग्लिश को पकड़ रही है, तो क्या लगता है इससे संस्कार पे कुछ फ़र्क पड़ेगा?
जी बिल्कुल पड़ रहा है, बिल्कुल पड़ रहा है और पड़ेगा ही आगे, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो हैं हमें हमारी संस्कृति से जोड़ती हैं, एक एकता से जोड़ती हैं। अगर हम ये सारी चीज़ों को छोड़कर अगर इंग्लिश में जाएं तो हम पाश्चात्य की ओर जा रहे हैं, और पाश्चात्य में जाने का मतलब है कि अपनी संस्कृति से पूरी तरीके से कट जाना। हम मातृभाषा को छोड़ रहे हैं, अपने परिवारों को छोड़ रहे हैं, पाश्चात्य सभ्यता की ओर बढ़ रहे हैं।
जो कोड बोले ना सर।
जैसे गांधी जी ने कहा है कि वो देश कभी उन्नति नहीं कर सकता है जो अपनी भाषा को छोड़ दे। बिल्कुल ये बात सही है और मैं इससे सहमत हूँ क्योंकि हर देश की पहचान होती है। जब हमारी राष्ट्रभाषा क्या रह गई अगर हम उसको छोड़कर दूसरी भाषाओं को खुद को ऊँचा दिखाने के लिए, खुद खुद को बड़ा बनाने के लिए अगर हम पाश्चात्य सभ्यता की ओर, पाश्चात्य लैंग्वेज की ओर बढ़ रहे हैं तो हमारा अपना रह के गया, हमारा अपना अस्तित्व क्या रहा? अस्तित्व तो हमारा समाप्त हो गया, हम तो कुछ रहे नहीं। तो इसलिए अपना, अपने अस्तित्व को बनाए रखने के लिए हमें अपनी भाषा से जुड़े रहना बहुत ज़रूरी है। जैसे भारतेंदु जी ने भी कहा है कि निज भाषा उन्नति है सब उन्नति को मूल। मतलब हमारी भाषा ही जो है हमारी उन्नति की जड़ है, तो हमें अपनी भाषा को कभी छोड़ना नहीं चाहिए, उससे जुड़े रहना चाहिए।
दौरे या दहेज की हम लोग बात करें तो आज़ादी के बाद से एक लड़ाई हम लोग लड़ रहे हैं आज तक, और इसमें हम लोग अब तक कामयाब नहीं हुए। आज भी हम लोग देख रहे हैं कि बहुत सारी लड़कियां इसलिए शादी नहीं कर पाती कि उनके पास दहेज नहीं है। तो हम लोग जो नाकाम हो रहे हैं इसकी वजह कहाँ?
जी, जो ये दहेज ख़त्म करना है, दहेज ख़त्म करना है, ये सब बातें सिर्फ हवा में होती हैं। कोई इसके लिए पहल नहीं करता है कि इसे ख़त्म करना ही है। लोगों को इसके लिए आगे बढ़ना होगा और ये ख़त्म कब होगा ये तो नहीं पता, लेकिन एक के आगे आने से ही पूरे जन आगे आएंगे। लोगों को बताना पड़ेगा कि पैसा नहीं, दुल्हन ही दहेज है। बल्कि जो लड़कियां पढ़ रही हैं, उच्च शिक्षा ले रही हैं, वो उन्हें चाहिए कि वो पढ़ लिख कर खुद को इतनी काबिल बनाएं ताकि जब लड़के वाले दहेज की मांग करें तो वो सीधे जवाब दे पाए कि वो भी पढ़ी लिखी हैं, वो भी लड़कों लड़के के इतना ही वो शिक्षा ग्रहण की हैं, तो आगे तो क्यों लड़की के पिता लड़की भी दे और दहेज भी दे, ये किस हद तक सही है? एक पिता अपनी लड़की भी दे रहा है, दहेज भी दे रहा है, ये कहाँ तक संभव है? दहेज के कारण एक पिता अपनी ज़मीन, घर तक गिरवी रख देता है, जो बहुत ही घटिया चीज़ है, जो जल्दी समाप्त होनी चाहिए समाज में, नहीं तो हमारा समाज किस गर्त में जाएगा ये कोई नहीं कह सकता है। अगर लड़कियां, अगर ये दहेज खत्म हो जाए तो एक लड़की का पिता लड़की को ए ग्रेड विश्वविद्यालय में शिक्षा दे सकता है, उसको सही प्रशिक्षण के लिए विदेश भेज सकता है, या फिर अपने अपने व्यवसाय में उस पैसे को लगाकर वो घर की आर्थिक स्थिति को और मजबूत कर सकता है। तो इसलिए ये दहेज खत्म होना बहुत ज़रूरी है। ये एक
इसे रोकने के लिए युवाओं के लिए कुछ संदेश आपके पास?
जी बिल्कुल, आज के लड़कों को भी चाहिए कि वो आजकल पढ़ लिख रहे हैं तो उन्हें चाहिए कि अगर रूढ़िवादी सोच को लेकर अगर कोई उनके माता-पिता दहेज की मांग कर रहे हैं तो वो भी कहे, वो भी बात को समझे, वो भी इस कुप्रथा को समाप्त करने के लिए लड़कों को भी आगे आना होगा और वो भी लड़की के पिता की स्थिति को समझे और मना करे, क्योंकि अगर लड़के विरोध करेंगे तो फिर ये प्रथा जल्दी समाप्त हो सकती है।
क्या क्या नाम हुआ आपका?
देवदत्त मिश्रा।
अच्छा, हम लोगों ने देखा कि आपकी बेटी बहुत अच्छा लिखती है और अच्छा राइटर बन रही है न्यू जनरेशन में, तो क्या आपने सोचा था कि बेटी आपका इतना अच्छा लिख पाएगी आगे चलकर?
जी। ना, ऐसा तो हमने कभी सोचा नहीं, लेकिन आज सुन के देख के बहुत आनंद मिलता है।
न्यू के अंदर जो है ये कहा जाता है बहुत इंटीरियर इलाका है, यहाँ रह के आप बेटी को एमए तक एजुकेशन कैसे दिला पाए?
हाँ, दिक्कतें तो थी, बहुत दिक्कत आई, लेकिन लड़की की इच्छा थी और कुछ भगवान का भी आशीर्वाद था इस पर, इसलिए सफल हुए।
आपकी तरह बहुत सारे पेरेंट्स हैं जो अपनी बेटी को पढ़ने नहीं देती है, उसके लिए क्या कहोगे?
ना ना, ऐसा बात नहीं कि पढ़ने नहीं देते, उनके साथ कुछ वैसा मजबूरी है या उनका वैसा समाज है जिसमें वो हिल मिल गए और इसलिए वो असफल हो जाते हैं।
आपका क्या नाम हुआ?
विद्यावती देवी।
हमने देखा कि आपकी बेटी बहुत संस्कारी, बहुत तहजीब याफ्ता है, वो संस्कार कैसे दिए उसको?
बस यही हम लोग अपने माँ बाप से पाए, वही अपनी लड़की को दिए।
समाज में जब बेटी पैदा होती तो लोग मायूस हो जाते हैं, बेटा होता है तो फिर मिठाई बांटते हैं।
जी हाँ।
उस समाज के लिए क्या कहोगे?
तो हम लोग का रीत यही है, लेकिन ये गलत है। कहें कि जितना तपस्या से लड़का पैदा होता है उतने तपस्या से लड़की पैदा होती है, एक ही तरह का पालन पोषण होता है। लेकिन थोड़ा बूढ़ा बूढ़ी लोग का सोच गलत था।
अभी आपको कैसा महसूस होता है आपकी बेटी पढ़ रही है, अच्छा लिख रही है?
अच्छा लगता है।
कितना उम्मीद है बेटी सबको और कि, कि, कि वो और कितना आगे बढ़ पाएगी?
हम्म? अब उसका नसीब जाने।
नहीं, नसीब तो आप बनाए, आपने मास्टर डिग्री की एजुकेशन उनको दिला दी, तो बहुत बड़ा काम आप किए।
हाँ। हाँ। हाँ।
अच्छा, जब ये पढ़ रही थी तो ऐसा कुछ हुआ समाज में कि नहीं इनको आगे मत पढ़ाओ, बेटी है आगे पढ़े क्या करेगी, ऐसा
ऐसा कुछ नहीं हुआ, लेकिन हम लोग का समाज इतना गंदा है कि बाहर अकेला भेजने से थोड़ा डर लगता है कि कोई कुछ बोल ना दे, कोई कुछ कह ना दे। तो मेरे पास तो और कुछ नहीं है, इज्जत के सिवा और कुछ भी नहीं है, बस इसीलिए और कोई बात नहीं।
फील होता है कि लड़की इतना दूर तक आगे बढ़ रही है, ये सुन के कैसा लगता है?
हाँ। अच्छा लगता है, खुशी होता है।
क्या नाम हुआ आपका?
लक्ष्मण मिश्रा।
अभी आप क्या करते हैं?
एक्चुअली मैं एक प्राइवेट स्कूल चलाता हूँ,
हम्म, क्या नाम है स्कूल का?
Dayanand Aurobindo and Vivekanand memorial school.
अच्छा, कितना क्लास तक ये स्कूल है?
ये क्लास फाइव तक अभी चल रही है।
अच्छा, और कितने टीचर आपके साथ हैं?
हमारे साथ और सात शिक्षक हैं।
अच्छा, ये स्कूल कब से चला रहे हो आप?
2015 से।
अच्छा, तो अभी आप जो स्कूल चला रहे हो, कि हम लोग देख रहे हैं कि आप बहुत इंटीरियर इलाका में रह के एक स्कूल को चला रहे हो, और क्या लगता है वो क्या होना चाहिए ताकि और आप, आपका स्कूल और अच्छा से चल पाए?
देखिए, जहाँ तक इस क्षेत्र के शिक्षा का बात है, चूँकि हम लोग जब शिक्षा ग्रहण कर रहे थे उस समय यहाँ का अवस्था इतना ख़राब था कि हम लोगों को पढ़ने के लिए दुर्गापुर, रानीगंज नहीं तो आसनसोल जाना पड़ता था, एक छोटा सा ट्यूशन लेने के लिए भी। हम लोगों को इधर लोकल में कोई शिक्षक अच्छे मिलते नहीं थे और ख़ासकर हिंदी भाषा भाषी के लिए तो बहुत ही समस्या था। तो हम लोगों की शिक्षा जब समाप्त हुई तब से ही इच्छा हो गया था कि शिक्षा के क्षेत्र में ही काम करना है, ताकि आगे जो समस्या हम लोग देखे हैं वो समस्या और आगे के बच्चे यहाँ के कम से कम ना देखे, और इस उद्देश्य से ही हम लोग इस प्रोफेशन को चुने और चुनकर
नहीं चलिए आपकी थॉट अच्छी है। अभी बेसिकली अगर हम हिंदी का बात करें तो आपका यहाँ पे कौन सा स्कूल है?
हम्म,
यहाँ पे बच्चे कहाँ भी क्लास टेन का एग्जाम दे रहे हैं?
हमारे यहाँ आज भी हाई स्कूल हिंदी भाषा भाषी के लिए नहीं है।
माने केंद्र में कोई स्कूल नहीं है?
नहीं है, वो मिडिल स्कूल है, क्लास एट तक ग्रांट है और नाइन टेन के लिए मतलब उच्च शिक्षा ग्रहण करने के लिए यहाँ कोई हिंदी भाषा, हाँ, बहुत बहुत समस्या है।
अच्छा, बहुत प्रॉब्लम बच्चों क्रिएट हो रहा है। और एचएस के बच्चे, एचएस के लिए बच्चे कहाँ जाते हैं?
वो रानीगंज या आसनसोल ही जाते हैं,
नहीं, आसाम के बच्चे जाते हैं।
हम्म, इधर उखड़ा जाते हैं।
अच्छा, तो ये बहुत सारी हिंदी संस्थाएँ जो हिंदी के लिए काम कर रही है, उसको तुम क्या कहना चाहोगे?
जी एक्चुअली देखिए, ऐसा है कि पिछड़े क्षेत्रों में भी प्रतिभा की खान है, तो पिछड़े क्षेत्रों में भी शिक्षा के स्तर पे थोड़ा और काम होना चाहिए, खासकर हिंदी भाषी के लिए, क्योंकि हिंदी भाषियों के लिए हमारे राज्य में आज भी बहुत ही समस्या है।
जी। हम्म।
यदि छोटे-छोटे क्षेत्रों में जाया जाए, कुछ पिछड़े क्षेत्रों में जाया जाए तो काफ़ी ज़्यादा समस्या है।
क्या समस्या है, जैसा थोड़ा बताओ, दर्शक सुनना चाहें।
जैसे मान लीजिए शिक्षा ग्रहण करने जाएं बच्चे तो उन्हें तीस किलोमीटर चालीस किलोमीटर दूर जाना पड़ता है और जाने आने से क्या है कि बहुत सारी चैलेंजेस आती हैं कि
ये सब एरिया का बात करो ना, स्पेशली केंद्र का बात कर रहे हो,
नहीं, इन सभी क्षेत्रों, ये केंद्र से जुड़े और भी बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं जो काफ़ी पिछड़े हैं। यहाँ ट्रांसपोर्ट की भी व्यवस्था बहुत ख़राब है। हमारे केंद्र के बगल में चले जाइए परसिया, तो वहाँ भी प्रतिभा भरमार है, लेकिन वहाँ क्या है कि हिंदी मीडियम का स्कूल है, हाई स्कूल या एचएस तक की व्यवस्था है, लेकिन उच्च शिक्षा के लिए आज भी वहाँ के बच्चों को काफ़ी ज़्यादा समस्या का सामना करना पड़ता है, क्योंकि ट्रांसपोर्ट की व्यवस्था अच्छी नहीं है।
सरकार से क्या कहना चाहोगे तुम?
सरकार से कहना यही चाहेंगे कि हिंदी भाषा भाषी बच्चों के लिए शिक्षा के क्षेत्र में अधिक से अधिक व्यवस्था करनी चाहिए, अधिक से अधिक स्कूल देना चाहिए, ताकि कम से कम निचले स्तर की मतलब हाई स्कूल या एचएस तक की पढ़ाई के लिए उनको संघर्ष न करना पड़े, क्योंकि उसके बाद जो बच्चे हैं वो कुछ समझदार हो जाते हैं। वो यदि दूर जाते भी हैं तो उनको ज़्यादा समस्या नहीं होगी।
आपने कहा स्कूल देना चाहिए, हम देख रहे हैं कि प्राइमरी स्कूल में बच्चे आपके बच्चे बहुत कम हैं, ज़्यादा बच्चे इंग्लिश मीडियम पढ़ रहे हैं, उसके लिए सरकार क्या करे?
हम्म, हम्म। देखिए सर, हाँ, निश्चित रूप से दोषी हम हैं।
कुछ तो दोषी हम लोग भी हैं।
यदि स्कूल में समस्या है तो गार्जियन क्या करते हैं कि सरकारी स्कूल से बच्चों को हटाकर और प्राइवेट स्कूल में भेज देते हैं, न कि स्कूल पे कंप्लेन करते हैं। यदि वो स्कूल में जाकर बार बार कंप्लेन करे, निश्चित रूप से स्कूल सुधर जाएगा और पढ़ाई का स्तर जो है वो बेहतर हो जाएगा।
केंदा में भी कोई हायर सेकेंडरी स्कूल नहीं है ना,
जी नहीं, हाई स्कूल भी नहीं है।
हाई स्कूल भी नहीं है ना।
बंगला के लिए है, हिंदी भाषी के लिए नहीं है।
इसके लिए क्या गुहार लगाओगे आप सरकार से?
यहाँ मैं तो यही चाहूँगा कि जितनी जल्द हो सके यहाँ की जो मिडिल स्कूल है हिंदी भाषा भाषी बच्चों के लिए, उस स्कूल को जल्द से जल्द कम से कम हाई स्कूल कर देना चाहिए।
उस स्कूल का क्या नाम है?
केंदा जूनियर हाई स्कूल।
आपके साथ है, हम लोग भी इस बारे में पहल करेंगे ये स्कूल जल्द से जल्द हाई स्कूल हो। आपने हमसे बात की, उसके लिए थैंक यू.
जी धन्यवाद।